के आसपास इस समय निफ्टी ट्रेड करता हुआ मिड कैप्स जोश में, बैंक्स जोश में। तो आज के Stocks Of The Day फिर कौन से हैं जिनमें सबसे ज्यादा एक्शन है, यतिन हमारे साथ है, वो पहले देख लेते हैं।
गुड मॉर्निंग। तो क्लियरली बंधन बैंक है, ये एक स्टॉक है जहाँ ज़बरदस्त मोमेंटम आपको देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें Q1 की तो लगभग 48% का जंप। अगर हम नेट एनपीए ग्रॉस एनपीए की बात करें तो यहाँ आपको हल्का सा डिटोरिएशन दिखा है, लेकिन मैनेजमेंट का कहना है कि आगे जाके जो एसेट क्वालिटी है यहाँ सुधार देखने को मिलेगी और स्लिपेजेस में लगभग 10% 12% की आपको डिक्लाइन देखने को मिली है। तो अच्छे नंबर्स के बाद और अच्छी कमेंट्री के बाद शेयर में लगभग 7-8%, अब 11% का मूव। पीएनबी यहाँ भी अगर हम देखें तो नेट प्रॉफिट लगभग डेढ़ गुना से ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर पड़ा है। जहाँ तक कि एनआईआई का सवाल है, यहाँ 10% की ग्रोथ और ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए में बहुत अच्छा सुधार आपको देखने को मिला है विज़ दूसरी बैंक। और गाइडेंस में भी काफ़ी अच्छी आपको तेज़ी देखने को मिल रही है। जहाँ तक कि ग्रॉस एनपीए का सवाल है, मैनेजमेंट एक्सपेक्ट कर रहा है 4% के लेवल के जो एफ आई ट्वेंटी फाइव एंड के होंगे और अभी मौजूदा लेवल जो है 5% के। तो अच्छी एसेट क्वालिटी सुधार के गाइडेंस के बाद पीएनबी के शेयर में भी ज़बरदस्त तेज़ी। और राइट्स ये भी स्टॉक रखिए अपने Radar पे, क्योंकि मैनेजमेंट की बोर्ड मीटिंग है जुलाई थर्टी फर्स्ट को, जहां वो बोनस इश्यू कंसिडर करेंगे।
ओके, तो ये सारे Stocks जो आज फ्लेवर में आते हुए, खबरों की कमी नहीं है, एक एक्शन पैक्ड मंडे और एक्शन तेजी से जोर पकड़ता हुआ। इनफैक्ट राइट्स का स्टॉक आप स्क्रीन पर रखिएगा, क्योंकि वहां पर देखिए एक अच्छा खासा मोमेंटम आता हुआ दिखाई दे रहा है, मूव्स आ चुके हैं। आ, मानस, आ, आपका कोई ट्रेड है, कोई अपॉर्चुनिटी यहाँ पर मिस तो वैसे हो चुका है काउंटर, लेकिन अब 11% की तेजी पर अटेम्प्ट करना चाहिए या फिर रहने दे राइट्स?
देखिए, ये पहला दिन है रिवर्सल का, क्योंकि करेक्शन हमने देखा था करीब आठ सौ रुपए से लेकर सिक्स सिक्सटी तक, लेकिन अब क्योंकि क्लियर कट रिवर्सल है, ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर निकला है, आई थिंक करंट लेवल्स पे भी खरीदारी करने का ट्रेड लेना है, लेकिन डे ट्रेड के हिसाब से नहीं, पोजीशन ट्रेड लीजिए। सात सौ रुपए के स्टॉप लॉस से खरीदारी करिए। आई थिंक पिछला हाई जो सात सौ अस्सी सात सौ पचासी की रेंज में है उसको ब्रीच करके आठ सौ बीस रुपए की तरफ स्टॉक जाने की कोशिश करेगा।
तो ये।